अगर मैं Tata के शुरुवाती दिनों की बात करूँ तो मेरे मन में दो नाम आते हैं Tata Somo, DC MUV of India और Indian Army की पहली पसंद दूसरा Legendary Tata 400 सार ट्रकिंग सीन का revolution रिजन ता एक Fuel Efficient 4SP Diesel Engine और Tata का बहतरी इन सर्विस नेट्वर्ग पर क्या हो अगर इस इंजन को सुमो में डाल दिया जाए ये बड़ी अच्छी बात के लिए सन 2000 में Tata अपनी सुमो को अपग्रेड कर रहा था और हमें मिली Spaceio वही 3.0 4SP Diesel Engine वील बेस नॉर्मल सुमो से बढ़ा यही नाम करण हुआ Spaceio यानि की जादा Space Spaceio थी एक affordable version एक soft-off version बे रेलीज़ हुआ for rural markets जिसका नाम था Spaceio ST इसमें 4WD version बे आया जो अभी तक सिफ आर्मी की सुमो में मिलता था 2007 में आए Spaceio Gold प्लस वही 4SP Engine बट चर्बो चार्ज फिर 2008 में आए Tata, Somo, Grande और 2011 आते-आते Spaceio को कर दिया अलविदा और 2019 में BS6 norm की वज़े से Somo को नाम ही market से चला गया क्या Tata को Somo वापस लानी चाहिए वो भी Defender की styling के साथ comments में बताएं और ऐसे और automotive content के लिए subscribe to Go Mechanic